नमस्कार, आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। आशा है आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ और मस्त होंगे। तो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है institution of higher learning and education in ancient India, P one यानी पार्ट वन। तो पार्ट वन का क्या मतलब हुआ? जो हमारी प्राचीन भारतीय शिक्षा है, जो हमारी प्राचीन भारतीय शिक्षा है वो कई पार्टों में डिवाइड है। जैसे शुरुआत हुई वैदिक शिक्षा से, उसके बाद बौद्ध शिक्षा, उसके बाद जैन। इस तरीके से जो हमारी भारतीय शिक्षा है कई पार्टों में होती। तो एक साथ सभी शिक्षा को पढ़ पाना मुश्किल है, इसलिए आज केवल हम लोग वैदिक काल में शिक्षा की बात करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए पहली लाइन क्या लिखी है, प्राचीन भारतीय शिक्षा का उदय वेदों से माना जाता है। अब क्या मतलब है इसका कि जो हमारे पास सोर्सेज हैं, एविडेंस है, जो हमारे पास साक्ष्य हैं भारतीय शिक्षा के स्टार्ट होने का, वो प्रथम साक्ष्य हमारे वेद ही हैं। हमें वेदों से ही पता चला कि हमारी भारतीय शिक्षा पद्धति कैसी है। तो वेद है क्या, इसके बारे में भी जानना जरूरी है। तो वेद शब्द की उत्पत्ति जो हुई है विद धातु से हुई है। संस्कृत का एक धातु है विद, विद धातु से वेद शब्द की उत्पत्ति हुई है, जिसका अर्थ होता है ज्ञान प्राप्त करना। वेद शब्द का क्या अर्थ है? ज्ञान प्राप्त करना। ओके, अब देखिए इसमें आगे लिखा है कि वैदिक काल, वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है। पहला है ऋग वैदिक काल। ऋग वैदिक काल को पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं और इसका जो टाइम पीरियड है 1500 ईस्वी पूर्व से लेके 1000 ईस्वी पूर्व तक, यानी 1500 बीसी से लेकर के 1000 बीसी तक। और दूसरा काल है उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल मतलब, उत्तर का मतलब होता है बाद में, यानी ऋग्वेद के बाद का काल। उसका टाइम पीरियड है 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी तक। ठीक है, अब वैदिक काल का जो फर्स्ट पीरियड है ऋग्वैदिक काल, उसमें जिसकी रचना हुई उसको बोलते हैं वैदिक साहित्य। और ऋग्वैदिक काल के बाद की जो रचनाएं हुई उसको बोलते हैं वैदिकोत्तर साहित्य, यानी वैदिक काल के बाद का साहित्य। तो वैदिक साहित्य में देखिए क्या क्या, कौन कौन सी रचनाएं हैं। हमारे चारों वेद, जैसे कि आप सभी लोग जानते होंगे, चार वेद कौन कौन से हैं। ऋग्वेद जो कि सबसे प्राचीन ग्रंथ है, उसके बाद आता है आपका यजुर्वेद, फिर सामवेद, फिर अथर्ववेद। तो चार वेद हो गए। उसके बाद इसके अलावा इसमें वैदिक साहित्य में क्या है, ब्राह्मण ग्रंथों को रखा गया है। अब ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, जो वेदों के गद्य भाग हैं। वेदों के गद्य भाग का मतलब जो वेद का प्रोज पार्ट है, प्रोज और पोएट्री हम लोग पढ़ते हैं ना, तो जो वेदों का प्रोज पार्ट है वो ब्राह्मण ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ में संकलित है। आरण्यक, आरण्यक का मतलब क्या है, आरण्यक का मतलब होता है वन या जंगल में लिखा जाने वाला, लिखे जाने वाली रचनाएं, आरण्यक, जिसको जंगलों में लिखा गया, इसे वन पुस्तक भी कहा जाता है। और तीसरा है आपका उपनिषद। उपनिषद का जो अर्थ होता है गुरु के पास बैठ बैठना, मतलब इसमें छात्र क्या करता है, गुरु के पास बैठकर ज्ञान सीखता है, यानी उपनिषद गुरु के समीप बैठकर ज्ञान प्राप्त करना। तो अब देखिए वैदिक साहित्य को श्रुति साहित्य भी कहा जाता है, जो ग्रीन कलर में लिख रखा है, है श्रुति साहित्य, यानी सुनकर लिखा हुआ साहित्य। और क्या कहा जाता है, अपौरुषेय, अपौरुषेय और नित्य। अब अपौरुषेय का क्या मतलब हुआ, इसको ऐसे समझते हैं कि ये ऐसा साहित्य है जो मनुष्यों द्वारा नहीं लिखा गया, अपितु जिसे ईश्वर ने ऋषियों को आत्मज्ञान देकर उनकी रचना की है, और ऋषियों द्वारा यह कई पीढ़ियों तथा अन्य ऋषियों को मिलता रहा। यानी कि ऐसा साहित्य जिसे मनुष्यों द्वारा नहीं लिखा गया है, अपौरुषेय, यानी पौरुषेय का मतलब पुरुष, अ का मतलब नहीं। तो जो ऐसा साहित्य जो पुरुषों के द्वारा नहीं लिखा गया है, मानवों के द्वारा नहीं लिखा गया है, मनुष्यों के द्वारा नहीं लिखा गया है, उस साहित्य को क्या कहते हैं, अपौरुषेय। Is it clear now? अब वेद त्रयी देखिए किसे कहते हैं। जो हमारे तीन वेद हैं, शुरुआत के ऋग्वेद, फिर सामवेद, फिर यजुर्वेद, इन तीनों के कॉम्बिनेशन को हम लोग बोलते हैं वेद त्रयी।
उपनिषद का मतलब बता ही दिया, उपनिषद को हम लोग वेदांत भी कहते हैं, यानी कि वेदों का अंतिम भाग। और टोटल कितने उपनिषद हैं? 108। ठीक, तो कुछ उपनिषद के नाम भी आप लोग जानते होंगे, जैसे ईश उपनिषद, केन कठ प्रश्न, मुंडक उपनिषद, है ना, मुंडकोपनिषद, मांडुक्य, छांदोग्य, ऐत्रेय, तैत्तिरीय। ठीक, तो यह है उपनिषद। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखते हैं वेदांग क्या है। तो वैदिक साहित्य में हम लोगों ने देख लिया। अब दूसरा पार्ट था वैदिकोत्तर साहित्य। वैदिकोत्तर साहित्य में दो चीजें थी, एक वेदांग वेदांग, दूसरा उपवेद। तो वेदांग क्या है? वेदों को सही ढंग से समझने के लिए जिन साहित्यों की रचना की गई उसे हम लोगों ने क्या कहा? वेदांग। ठीक है, अब देखिए वेदांग भी हमारे भारतीय शिक्षा में छह वेदांग हैं, सिक्स। पहला है जिसमें शिक्षा। अब शिक्षा देखिए क्या है, शिक्षा का रचना क्यों किया गया? शिक्षा वेदांग की रचना इसलिए की गई वेदों को सही वैदिक स्वरों के शुद्ध उच्चारण के लिए शिक्षा शास्त्र की रचना की गई, यानी वैदिक स्वरों के शुद्ध उच्चारण हेतु शिक्षा शास्त्र की रचना की गई। और शिक्षा शास्त्र के ग्रंथ का जो नाम है गा एलम है। शिक्षा शास्त्र के ग्रंथ का क्या नाम है? गा एलम। और इसके जो प्रवर्तक हैं शिक्षा शास्त्र के ग्रंथ के प्रवर्तक है वामज्य, वामज्य, ओके ठीक। नाउ अब दूसरा वेदांग हमारा है कल्प। दूसरा वेदांग हमारा क्या है? कल्प। कल्प का अर्थ होता है कर्मकांड या विधि नियम। कल्प का अर्थ है कर्मकांड या विधि नियम, यानी कि ऐसे विधि नियम जो सूत्र में लिखे गए हों उन्हें कल्प सूत्र कहा जाता है। यानी कि अब देखिए हमारा कल्प सूत्र भी तीन प्रकार का है। पहला स्रोत सूत्र। स्रोत सूत्र का मतलब स्रोत सूत्र में क्या किन चीजों को बताया गया है, इसमें यज्ञ से संबंधित जानकारियां दी गई हैं। और ऐसा माना जाता है कि रेखा गणित का जो प्रारंभ है यहीं से हुआ है। दूसरा आपके स्क्रीन पे दिख रहा है गृह सूत्र। गृह सूत्र क्या है? जिसमें गृह कर्मकांडों के बारे में बताया गया है। और इसके जो रचयिता हैं गृह सूत्र के, आश्वलायन, आश्वलायन यानी कि अश्व घोड़े वाला आश्वलायन, ओके। तीसरा है आपका धर्म सूत्र। धर्म सूत्र में किन किन बातों की चर्चा की गई है? धर्म सूत्र में आपका राजनीतिक, सामाजिक व धार्मिक कर्तव्यों के बारे में बताया गया है। और धर्म सूत्र के जो रचयिता हैं, जो ऑथर हैं, वो है आपस्तंब।
वो रचयिता कौन है? आपस्तंभ। ठीक, नाउ अब तीसरा वेदांग हमारा क्या है? व्याकरण। व्याकरण आप सभी लोग जानते हैं, पढ़ते भी हैं, संस्कृत व्याकरण है, हिंदी व्याकरण है, और आज हम लोग लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज भी पढ़ते हैं। तो व्याकरण क्या है? भाषा को वैज्ञानिक शैली प्रदान करना ही क्या है? व्याकरण है। और व्याकरण का सबसे प्राचीनतम ग्रंथ जो माना जाता है वो पाणिनि का अष्टाध्यायी माना जाता है। तीन मुनि हुए थे, पहले हैं पाणिनि, पाणिनि का अष्टाध्यायी, दूसरा है पतंजलि का महाभाष्य, दूसरा है पतंजलि का महाभाष्य, और तीसरा है कात्यायन का वार्तिक। तीसरा कौन सा है? कात्यायन का वार्तिक। तीसरा है आपका कात्यायन का वार्तिक। नाउ तो इस तरीके से हमने देखा कि ये जो व्याकरण के तीन मुनि हैं, यानी कि अष्टाध्यायी के पाणिनि, महाभाष्य के पतंजलि और वार्तिक के कात्यायन, इन तीनों को मुनित्रय कहा जाता है। इन तीनों को क्या कहा जाता है? मुनित्रय। नाउ अब हम लोग देखते हैं चौथा वेदांग कौन सा है। चौथा वेदांग है नि, निरुक्त। निरुक्त, निरुक्त का अर्थ होता है व्युत्पत्ति शास्त्र, मतलब किसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, व्युत्पत्ति शास्त्र, ओरिजिन, यानी कि इसमें वैदिक शब्दों की उत्पत्ति बताई गई है। और निरुक्त के जो प्रथम आचार्य माने जाते हैं वो कश्यप ऋषि को माना जाता है। निरुक्त के जो प्रथम आचार्य माने जाते हैं वो कौन है? कश्यप ऋषि। और इनकी रचना है निघंटु। इनकी रचना का क्या नाम है? निघंटु। अब पांचवा वेदांग है हमारा छंद। हम लोग हिंदी में छंद पढ़ते थे, आप लोग को भी याद होगा हाई स्कूल इंटर में छंद पढ़ाया जाता है। तो छंद क्या है? पद्यों को चरणबद्ध करने के लिए छंदों की रचना की गई, यानी पद्य क्या? पोएट्री, जिसको हम लोग पोएट्री कहते हैं, पोयम, है ना। पोएट्री को सिस्टमेटाइज्ड वे में अरेंज करने के लिए छंदों की रचना की गई। और छठा और लास्ट वेदांग हमारा कौन सा है? ज्योतिष। ज्योतिष एस्ट्रोलॉजी आप जानते ही हैं। सबसे पहला ज्योतिष रचना जो था वेदांग ज्योतिष, जिसके रचनाकार कौन है? लगध मुनि। लगध मुनि, ओके। अब ये तो हुआ वेदांग की बात। अब वैदिकोत्तर साहित्य का दूसरा पार्ट था उपवेद। तो अब देखिए ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ऋग्वेद का उपवेद क्या है। तो मैंने ये डायरेक्शन बना रखा है, ऋग्वेद का उपवेद है या आयुर्वेद। इसी तरीके से सामवेद का उपवेद है गंधर्ववेद, अथर्ववेद का उपवेद है शिल्पवेद, और यजुर्वेद का उपवेद है धनुर्वेद। ओके, नाउ ये तो हम लोगों ने पढ़ ही लिया। वेद विद धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है ज्ञान प्राप्त करना।
अब हम लोग देखते हैं कि वैदिक काल की शिक्षा की क्या-क्या विशेषताएं थी। वैदिक काल के शिक्षा की क्या-क्या विशेषताएं थीं। तो देखिए, वैदिक काल में शिक्षा का उद्देश्य क्या था? वैदिक काल में शिक्षा का उद्देश्य था मोक्ष की प्राप्ति करना, ठीक। तो वैदिक काल में होता क्या था, जीवन को दो बराबर भागों में बांटा गया था। दो बराबर क्या, दो भागों में बांटा गया था। तो दो बराबर भागों में पहला था परा, दूसरा था अपरा। परा का मतलब जो इस संसार में है, इहलोक, इस लोक में, यानी ये रियल वर्ल्ड। और अपरा का मतलब आपका इमेजिनरी वर्ल्ड, यानी कि जो इस परा से अपर हो, अपरा, जो दिखाई न दे। यानी परा का क्या अर्थ था कि ज्ञान, कर्म तथा उपासना के द्वारा मोक्ष की प्राप्ति करना। यानी कि हम जब मनुष्य जब इस मानव जीवन में जन्म लेता है तो इसका उस समय अंतिम लक्ष्य क्या होता था, मोक्ष की प्राप्ति करना। जबकि अपरा का अर्थ था क्या, संगठित तथा नियोजित सामाजिक व्यवस्था का संचालन करना। ओके, अपरा का अर्थ क्या था, संगठित तथा नियोजित सामाजिक व्यवस्था का संचालन करना। नाउ इस अब क्या है कि शैक्षिक उद्देश्य में पहला देखिए आपका क्या है, मोरालिटी। मोरालिटी का मतलब उस समय वैदिक काल में जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य होता था नैतिक विकास पे जोर देना, देना, बालक के नैतिक चरित्र का निर्माण करना, पवित्रता तथा धार्मिकता का विकास करना। यानी कि बालक के अंदर धार्मिक रिलीजियस एबिलिटीज़ और पवित्रता को डेवलप करना। तीसरा है, दूसरा है आपका इसमें देखिए पर्सनैलिटी। पर्सनैलिटी का मतलब बालक के व्यक्तित्व का विकास करना। उसके बाद चौथा एम है आपका social efficiency. Social social efficiency का मतलब बालक में सामाजिक कुशलता का विकास करना, उसकी उन्नति करना। आपका नेक्स्ट है preservation of promotion and of culture. Preservation and promotion of culture यानी कि सामाजिक संस्कृति का संरक्षण तथा प्रसारण, प्रसार करना, यानी संस्कृति का संरक्षण तथा प्रसार करना। और लास्ट एम है आपका प्रिपरेशन ऑफ लाइफ या प्रिपरेशन फॉर लाइफ, यानी भावी जीवन के लिए तैयार करना, जीविकोपार्जन के लिए तैयार करना, ताकि मनुष्य पढ़ने लिखने के बाद अपनी जीवन यापन या जीविका चला सके। नाउ अब देखिए आगे इसमें क्या है, वैदिक शिक्षा का ये उद्देश्य हो गया। अब दूसरा पॉइंट है इसमें कि <clears throat> बालक जब सबसे पहले स्कूल में प्रवेश लेता था, स्कूल का मतलब उस समय गुरुकुल होते थे, आश्रम होते थे, तो प्रवेश के समय ही बालक का उपनयन संस्कार कराया जाता था। उपनयन संस्कार का मतलब क्या होता है, गुरु के समीप ले जाना, यानी कि शिक्षा के लिए गुरु के समीप ले जाना, शिक्षा के लिए गुरु के समीप ले जाना। और जब बालक आश्रम में प्रवेश करता था तो इसी को कहा जाता था द्विज। द्विज का मतलब क्या है? कहा जाता था, ऐसी मान्यता थी जब बालक पहली बार आश्रम में या गुरुकुल में जाता है तो उसका पुनर्जन्म होता है, यानी दूसरा जन्म। तो उपनयन संस्कार में क्या किया जाता था? बालकों का यज्ञोपवीत संस्कार कराया जाता था। यज्ञोपवीत आप सभी लोग जानते होंगे कि तीन धागा तीन धागे होते हैं, वो बालकों को पहनाए जाते हैं। तो तीन धागे किसका प्रतीक थे? सत, रज और तम। सतगुण का, रजगुण का और तमगुण का। तो अब इसके बाद क्या था कि बालक जैसे ही आश्रम में गुरुकुल में प्रवेश करता था, वो ब्रह्मचर्य नियम को फॉलो करता था। और उसके बाद क्या है कि उपनयन संस्कार के अवसर पर जो ब्राह्मण होते थे उनको गायत्री मंत्र के द्वारा, क्षत्रियों को त्रिष्टुप मंत्र के द्वारा, क्षत्रियों को त्रिष्टुप मंत्र के द्वारा, त्रिष्टुप मंत्र के द्वारा तथा वैश्यों को जगती मंत्र के द्वारा या जगती मंत्र का पाठ कराया जाता था। नाउ अब उपनयन संस्कार में और क्या होता था? उपनयन संस्कार में इसके बाद जो ब्राह्मण होता था उसको आठ वर्ष की अवस्था में बसंत ऋतु में प्रवेश दिया जाता था। यानी कि ब्राह्मणों का, ब्राह्मण बालक का जो उपनयन संस्कार किया जाता था आठ वर्ष की अवस्था में बसंत ऋतु में। क्षत्रिय बालक का उपनयन संस्कार ग्यारह वर्ष की अवस्था में ग्रीष्म ऋतु में कराया जाता था। और वैश्य वर्ग के बालक का संस्कार बारह वर्ष की अवस्था में शरद ऋतु में होता था। और उपनयन संस्कार की जो अधिकतम आयु होती थी ब्राह्मण के लिए होती थी सोलह वर्ष, क्षत्रिय के लिए होती थी बाईस वर्ष और वैश्य के लिए होती थी चौबीस वर्ष। तो ये था बालकों का उपनयन संस्कार। अब तीसरा क्या है? शिक्षा संस्थाएं। तो वैदिक काल में शिक्षा हमेशा गुरुकुल आश्रम में दी जाती थी। आश्रम का मतलब क्या होता है कि वो स्थान जहाँ पर बालक को श्रम करने के लिए तैयार किया जाए, उसी को कहते हैं आश्रम। अब चौथा है आपका छात्र, स्टूडेंट्स कैसे होते थे? तो वैदिक काल में स्टूडेंट्स कैसे होते थे? एक वेद का अध्ययन करने वाले को स्नातक कहा जाता था, वही जिसे आज हम लोग ग्रेजुएशन कहते हैं, यूजी कहते हैं, ग्रेजुएट कहते हैं। तो एक वेद का जो अध्ययन करता था उसे स्नातक कहते थे। दो वेदों का अध्ययन करने वाले बालक को, विद्यार्थी को वसु कहा जाता था। जो तीन वेदों का अध्ययन कर लेता था उसे रुद्र कहा जाता था और जो चार वेदों का अध्ययन करता था उसे आदित्य कहा जाता था। यहाँ पर एक चीज़ और गौर करने वाली बात है कि एक वेद का अध्ययन करने में बारह वर्ष लगते थे। एक वेद का अध्ययन करने में टोटल कितने वर्ष लगते थे? बारह वर्ष। तो <coughs> सॉरी, अब हम लोग देखते हैं कि अनुशासन कैसा था। तो वैदिक काल में अनुशासन क्या था? बहुत ही कठोर अनुशासन, अत्यंत कठोर अनुशासन को फॉलो किया जाता था। कठोर नियमों का अनुशासन का मतलब क्या हुआ? छात्र ब्रह्म मुहूर्त में ही उठकर अपना फ्रेश होकर नहा धोकर क्या है, नित्य क्रम से निवृत्त होकर हवन हवन संध्या करते थे, लकड़ी जुटाते थे जंगलों से, उसके बाद गुरु के आदेशों का पालन करते थे, विद्या अध्ययन करते थे। तो इस तरीके से क्या है कि बहुत ही कठोर अनुशासन था। अब उसके बाद क्या है आपका पाठ्यक्रम। तो देखिए वैदिक काल से ही सोचिए इंटीग्रेटेड और इंक्लूजन, इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा और समग्र शिक्षा की बात की जा रही है। फिर भी आज हम लोग आज तक, अब आज इक्कीसवीं सदी में हम लोग समावेशी शिक्षा को सही से इम्प्लीमेंट भी नहीं कर पाए हैं। तो सोचिए पाठ्यक्रम में उस समय वैदिक काल में इंटीग्रेटेड और इंक्लूसिव एजुकेशन की बात की जाती थी। इंक्लूसिव एजुकेशन का मतलब क्या कि पाठ्यक्रम में उन सभी शब्दों का, उन सभी विषयों का समावेशन जिसके द्वारा बालक का समग्र विकास किया जा सके। तो इसमें कौन-कौन से विषयों को रखा गया था? धर्म, दर्शन, वेद, वेदांग, नीति, जीवात्मा, परमात्मा से संबंधित कॉन्सेप्ट्स, यज्ञ, इतिहास, एस्ट्रोलॉजी और पी पीसीएमबी का मतलब है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, बायो, इन सब चीज़ों को पढ़ाया जाता था। उसके बाद जियोलॉजी, जियोलॉजी का मतलब भूगर्भ शास्त्र और एग्रीकल्चर, इतने विषयों को बालकों को पढ़ाया जाता था। टीचिंग मेथड क्या था उस समय? टीचिंग मेथड था, अब देखिए क्या है, क्वेश्चन मेथड, यानी वही प्रश्नोत्तर विधि, गुरु प्रश्न पूछते थे, बालक आंसर देते थे, बालक प्रश्न पूछता था, गुरु आंसर देते थे। तो इस तरीके से क्वेश्चन विधि, प्रश्नोत्तर विधि, दूसरा स्टोरी मेथड, फिर lecture method, discussion method, activity based. अब एक्टिविटी बेस्ड का मतलब क्रिया आधारित, जैसे आज भी हम लोग को क्या चल रहा है, activity centred curriculum, activity centred learning, उसी तरीके से वो उसी समय की बात है, हमारे भारतीय परंपरा में उसी समय से चला आ रहा है। और देखिए क्या है अगला, तप विधि। अब तप विधि में क्या होता था, बालक जो है श्रवण, मनन, निदिध्यासन, इन तीनों के सहारे ज्ञान प्राप्त करता था। जैसे श्रवण का मतलब लिसनिंग, मनन का मतलब थिंकिंग, निदिध्यासन का मतलब एक्सपीरियंस, अनुभव करना, खुद से अनुभव करके ज्ञान को कलेक्ट करना। उसके बाद एक मेथड है इंट्यूशन, अंतर्दर्शी विधि। जैसे कोई भी समस्या आप सॉल्व कर रहे हैं और अचानक से वो समस्या सॉल्व हो गई, तो इसको बोलते हैं इंट्यूशन मेथड। डिबेट, डिबेट जैसे आप भी जानते होंगे डिबेट के बारे में, न्यूज़ चैनल वाले आजकल चौबीसों घंटे डिबेट चलाया करते हैं। तो डिबेट का मतलब उस समय भी क्या था, गुरुकुल सिस्टम में बा, बालकों का आपस में डिबेट करवाया जाता था। Conference, conference, okay, now teaching method हो गया। अब हम लोग देखते हैं आगे क्या है।
टीचिंग मेथड के बाद एग्जामिनेशन सिस्टम कैसा था? तो वैदिक काल में जो आपका एग्जामिनेशन सिस्टम था, परीक्षा प्रणाली जो थी इनफॉर्मल थी। इनफॉर्मल का मतलब अनौपचारिक रूप से, यानी कोई भी क्लासरूम नहीं थी, कोई भी कॉपी पेन पेंसिल नहीं था जिस पर बच्चे का इतनी तारीख को इतने बजे इतनी देर का एग्ज़ाम लिया जाए। यानी कि पहले की जो परीक्षा प्रणाली थी, पहले का जो गुरु बच्चे को ऑब्जर्व करते थे या उनका परीक्षा लेते थे, कैसे लेते थे? डेली रूटीन पर, यानी डेली टास्क बेस्ड, डेली उनका एग्ज़ाम दिन प्रतिदिन लिया करते थे। कोई भी उसको, उनको कोई शिक्षा दी तुरंत उसका एग्ज़ाम उसी दिन ले लिया। यानी कि हम बात करें जो आज हम लोग कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन की बात कर रहे हैं, जो कि एनसीएफ 2005 नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 में भी कहा गया है कि कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन को स्कूलों में लागू किया जाए। अब सोचिए, ये बात हमारी प्राचीन शिक्षा प्रणाली वैदिक काल शिक्षा, वैदिक शिक्षा में ही ये बात की गई है और गुरुजन ऐसा करते भी थे। बस ये था ऑन रिटर्न नहीं करते थे, प्रैक्टिकल बेस्ड था, लेकिन वो चीज़ बहुत अच्छी थी। अब अल्टीमेटली जब बच्चा स्नातक हो जाता था उस समय, तो क्या है कि बालकों को सभा या राज दरबार में बुलाकर उनसे शास्त्रों के ज्ञान के बारे में परीक्षा ले ली जाती थी। यानी कि इस तरीके से क्या है, एग्जामिनेशन सिस्टम उस समय का बहुत ही अच्छा था। अब उसके बाद हम लोग देखते हैं अध्यापक कैसे होते थे। तो अध्यापक क्या था, पहले की शिक्षा का जो केंद्र था गुरु आधारित था, मतलब टीचर सेंटर एजुकेशन। तो जो टीचर होता था वही सर्वे सर्वा होता था, उसने जो बोल दिया वो पत्थर की लकीर हो जाती थी। अध्यापक भी वैदिक काल में क्या थे, दो टाइप के थे। पहला उपाध्याय। उपाध्याय लोग कौन होते थे, जो जीविका के लिए अध्यापन कार्य करते थे, मतलब अपना रोजी रोटी के लिए, जीने के लिए। आचार्य कौन होता था, जो निःशुल्क अध्यापन करते थे, मतलब बच्चों को फ्री में पढ़ाते थे। और उस समय सोचिए टीचर और स्टूडेंट, ये जो टीएस रिलेशनशिप मैंने लिख रखा है वो बहुत ही स्वीट होता था। यानी शिक्षक और शिक्षार्थी, गुरु और विद्यार्थी के बीच का जो संबंध होता था बहुत ही मधुर संबंध होता था। यानी कि शिक्षक बच्चों को अपने बेटे की भांति सत्कार करते थे, मानते थे, पढ़ाते थे, और बच्चे भी जो है गुरु को एक पिता, आदर्श पिता की भांति मानते थे और उनकी आज्ञाओं का पालन करते थे। अब आठवां क्या है, देखिए नारी शिक्षा। तो <coughs> वैदिक साहित्य में, वैदिक काल में नारी शिक्षा में क्या था कि ऋग्वैदिक काल जब तक था उस समय महिलाओं को शिक्षा का पूर्ण अधिकार था। लेकिन जैसे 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 उत्तर वैदिक काल आता गया, महिलाओं की जो स्थिति थी थोड़ी सी बदतर होती चली गई और धीरे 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 महिलाओं को शिक्षा से वंचित किया जाने लगा। अब नवा पार्ट क्या है, समावर्तन। तो समावर्तन क्या होता है, वही जो आज हमारा दीक्षांत समारोह होता है या इंटर में जो हम लोग का फेयरवेल पार्टी होती थी, वही आज वही जो है उस समय समावर्तन कहलाता था, यानी कन्वोकेशन। यानी कि पढ़ाई समाप्त होने के बाद, स्नातक कंप्लीट हो जाने के बाद जो दीक्षांत समारोह होता है, स्कूल जीवन से, गुरुकुल जीवन से, आश्रम जीवन से जब हम पुनः घर को लौटते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, दीक्षांत समावर्तन।
अब दसवां हम लोग देखते हैं कि पनिशमेंट क्या था, कैसे पनिशमेंट मिलता था। तो वैदिक काल में क्या था, कोई भी फिजिकल पनिशमेंट नहीं दी जाती थी, यानी कि कोई भी शारीरिक दंड की परमिशन नहीं थी। वैदिक काल में जो दंड दिया जाता था वो उद्दालक व्रत कहलाता था। उद्दालक व्रत का मतलब क्या है कि इसमें जो गुरु है वो छात्र की शुद्धि के लिए, यानी कि बालक अगर कोई गलती करता है या कोई गलत कार्य करता है तो उसको शुद्ध करने के लिए उद्दालक उद्दालक व्रत का दंड देते थे, जिसमें बालक को लगभग तीन महीने तक बहुत ही कम खाना खाना होता था और आत्मशुद्धि करनी होती थी। दो महीने तक जौ की माण, यानी कि वो जौ का लिक्विड जो होता है, एक माह तक दूध और आधे माह तक मिल्क, दूध, एक माह तक दूध दिया जाता था। आधे आठ दिन तक घी और छः दिन तक बिन मांगी भिक्षा और तीन दिन तक केवल पानी का सेवन करना होता था। एक दिन निराहार रहकर गुजारना पड़ता था। तो इस तरीके से ये दंड व्यवस्था थी आपका वैदिक काल में। दूसरा क्या है, वीकनेस, कमियां क्या है थी इस वैदिक काल शिक्षा की। देखिए कोई भी सिस्टम जो है प्योरली हंड्रेड परसेंट प्योर नहीं होता और हंड्रेड परसेंट बेकार भी नहीं होता। तो अगर किसी की अच्छाइयाँ हैं तो उसकी बुराइयाँ भी होंगी। तो इस तरीके से वीकनेस क्या थी, पहला था धर्म को अत्यधिक महत्व दिया जाता था वैदिक काल में। दूसरा बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बड़ी कमी थी, शूद्रों को शिक्षा पाने का अधिकार नहीं था। तीसरी कमी क्या थी, केवल और केवल संस्कृत भाषा में ही शिक्षा पाने का अधिकार था। बल्कि अब देखिए जैसे आज का समय लीजिए तो आज क्या ट्राई लैंग्वेज फार्मूला चल रहा है। ट्राई लैंग्वेज फार्मूला का मतलब तीन भाषाओं का ज्ञान दिया जाए बच्चों को, एक उसकी रीजनल लैंग्वेज, एक उसकी इंटरनेशनल लैंग्वेज जो इंग्लिश है, और दूसरा उसका नेशनल लैंग्वेज तीसरा। तो इन तीन भाषाओं की मान्यता है आज। लेकिन उस समय क्या था, लोक भाषा में शिक्षा का अधिकार नहीं था, केवल संस्कृत में शिक्षा का अधिकार था। और लास्ट वीकनेस इसकी है, नवीन धर्म की उपेक्षा की जाती थी। नवीन धर्म का मतलब अगर कोई धर्म इधर उधर से नया धर्म उभर रहा है तो उसको इतना तवज्जो नहीं दिया जाता था। तो इस तरीके से जो वैदिक शिक्षा प्रणाली थे इसमें क्या है कि एक तरीके से देखें तो बहुत अच्छा भी है और बहुत थोड़ी बहुत कमियां भी हैं। तो अब हम लोग देखते हैं कि वैदिक शिक्षा की जो अच्छाइयाँ हैं उसको हम आज प्रेजेंट एजुकेशन सिस्टम में, इक्कीसवीं सदी के एजुकेशन सिस्टम में किस तरीके से हम लोग इसको कंसिडर कर सकते हैं। <coughs> तो हम लोग क्या-क्या चीज़ें पिक कर सकते हैं अगर देखा जाए तो वैदिक शिक्षा में आइडियलिज्म मतलब आदर्शवाद की बात की गई है। ये बहुत अच्छी चीज़ है कि कुछ चीज़ों के लिए आदर्शवाद बहुत अच्छा है। दूसरा खासियत इसकी क्या है, सेल्फ डिसिप्लिन, यानी बालक के अंदर आत्म अनुशासन की भावना का विकास किया जाता था।
यानी कि without punishment self discipline develop करना। और क्या हमने सीखा, टीचर स्टूडेंट का जो रिलेशनशिप था बहुत ही स्वीट होता था, बहुत ही म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती थी। दूसरा क्या था, शिक्षा का जो माहौल था बहुत ही शांत था। देखिए क्यों, क्योंकि जो गुरुकुल इस्टेब्लिश होते थे बहुत ही बहुत ही शांत जगह पर इस्टेब्लिश होते थे। और जो एजुकेशन सिस्टम था उस समय का काफ़ी अच्छा था। जो उस समय की चीज़ें जो हैं आज भी हम लोग अपने एजुकेशन सिस्टम में उसको क्या कर रहे हैं, इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। टीचिंग मेथड बहुत ही अच्छे अच्छे यूज़ किए गए थे, उसको हम आज भी यूज़ कर रहे हैं। जैसे क्वेश्चन मेथड है, डिस्कशन मेथड है, एक्टिविटी बेस्ड है, तो ये सारी चीज़ें आज भी हम लोग यूज़ कर रहे हैं। और सब्जेक्ट का जो स्टडी स्टडी ऑफ सब्जेक्ट्स था वो भी बहुत ब्रॉड था। जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा physics, chemistry, bio, zoology, botany, agriculture और उसके अलावा धर्मशास्त्र, नीति शास्त्र, यानी कि बालक का एक तरीके से कहिए चहुमुखी विकास, सर्वांगीण विकास, ओवरऑल डेवलपमेंट की बात की जाती थी। ओवरऑल डेवलपमेंट में उसका बौद्धिक विकास, आध्यात्मिक विकास, मनोवैज्ञानिक विकास, सांवेगिक विकास, व्यवहारिक विकास, सामाजिक विकास, इस तरीके से जितने भी विकास होते हैं सब पर ध्यान दिया जाता था। ऊपर से एक खासियत और क्या थी, बहुत ही simple living and high thinking, यानी कि सिंपल लाइफ जीते थे, चाहे टीचर हो चाहे स्टूडेंट हो, सिंपल लाइफ जीते थे। और लास्ट वन क्या है, समावर्तन उपदेश, उस समय भी होता था और आज भी होता है, वही हमारा दीक्षांत, कन्वोकेशन। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने पढ़ा वैदिक शिक्षा प्रणाली, जो कि आपके UGC NET, सीटेट और टेट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको इंडियन एजुकेशन सिस्टम के बारे में पता होना चाहिए, from beginning to till today. Thank you. अगर आपको कोई समस्या है या कोई कन्फ्यूज़न है, कुछ प्रश्न पूछने हैं तो कमेंट के थ्रू आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।